ओम शान्ते ब्रह्मा कुमारी समस्थान के प्रमूख राज योगीनी दादी रतन महिनी जी, मंत्री मंडल के मेरे साथी गजेंदर सी सेखावत जी, ब्रह्मा कुमारी समस्था के सभी सतस्यकर्ण, अन्य महानुभाव, देवियों और सज्जनों। मुझे खुशी है कि ब्रह्मा कुमारी द्वारा शुरू किये गए जल जन अभियान के सुभारम पर मैं आप सबसे जुड रहा हूँ। आप सब के बीच आना, आप से सीखना, जानना, समझना, हमेशा ही मेरे लिए एक सुख़द अनुभव रहा है। स्वर्गिय राजयोगिनी दादी जानकी जी से मिला आशिरवात मेरी बहुत बड़ी पूजी है। मुझे आद है दोजार साथ मैं दादी प्रकाश मनी जी के ब्रह्म लोग गमन पर मुझे आबू रोड आकर स्रधांज निदेने कावसर मिला था। बीते वर्षों में ब्रह्म खुमारी बहनों के कितने ही स्नेहिल निमंत्रन मुझे अलग लग कारकमों के लिए मिलते रहे हैं। मैं भी हमेशा प्रयास करता हूं कि इस आध्यत्मिक परिवार के सदस्य के रूप में आपके बीच आता जाता रहूं। 2012 में अम्दाबाद में फ्यूचर आफ पावर उस कारकम में मुझे आने का मोका मिला था। 2012 में संस्थान की स्थापना के 75 वर्ष से जोड़ा कारकम हो। 2013 में संगम तिर्दाम का कारकम हो। 2017 में ब्रह्मा कुमारीज संस्थान का अस्षिवा स्थापना दिवस हो। या फिर पिछले वर्ष आज्यादी के अमृत महुत्सव से जुड़ा स्वानिम भारत का कारकम हो। मैं जब भी आपके बीच आता हूँ, आपका इसने, आपका ये अपनापन, मुझे अभिभूत कर देता है। ब्रह्मा कुमारीज से मेरा ये सम्मंद इसलिए भी खास है, क्योंकि स्वासे उपर उटकर समाज के लिए सर्वस्व समर्पित करना है। आप सभी के लिए आध्यात्मिक साधना का स्वरुप रहा है। साथियों, जल, जन अभियान एक ऐसे समय में शुरू हो रहा है, जब पानी की कमी को पुरे विश्व में भविष्के संकट के रुपे देखा जा रहा है। 21 सदी में दुनिया इस बात की गंबीरता को समझ रही है कि हमारी धर्ति के पास जल संसाधन कितने सिमित है। इतनी बड़ी आबादी के काराण, बोटर सिकुरिटी, भारत के लिए भी एक महुत्वपुन दाइत्वा है, हम सब की साजी जिम्मेवारी है। इसलिए आजहादी के अमरित काल्म है। आज देश, जैसे हम कहते हैं न, जल है तो कल है। तो जल को कल के रुपे देख रहा है। जल रहेगा, तभी आने वाला कल भी रहेगा। और इसके लिए हमें मिलकर आज से ही प्रयास करने होंगे। मुझे संतोष है कि जल सवरक्षन के संकल्प को अब्देश एक जन आंदोलन के रुपे आगे बढ़ा रहा है। ब्रह्मा कुमारीज के इस जल जन अभियान से जन भागीदारी के इन प्रयासों को नई ताकत मिलेगी। इससे जल सवरक्षन के अभियान की पहुच भी बढ़ेगी, प्रभाव भी बढ़ेगा। मैं ब्रह्मा कुमारीज संस्ता से जुड़े सभी वरिष्ट मारदर्शकों का, इसके लाखो अनियों का रजय से अभिननदन करता है। साथियों, भारत के रुशियन ने हजारों वर्स पहले ही प्रकृती, परियावरा और पानी को लेकर, सैयमीत, संतुलीत और संवेदनसिल व्यवस्ता का स्रुजन किया था। हमारे यहां कहा गया है मा आपो हिंसी, अर्थात हम जल को नष्ट न करें, उसका सवरक्षन करें। यह भावना हजारों वर्सों से हमारे आध्यात्म का हिस्सा है, हमारे धर्म का हिस्सा है। यह हमारे समाज के संस्कृति है, हमारे सामाजिक चिंतन का केंद्र है। इसलिए हम जल को देव की संग्या देते हैं, नदियों को मा मानते हैं। जब कोई समाज प्रकूति से ऐसे भावात्पक संबन जोड देता है। तो विश्वजी से सस्टेनेबल डवलप्मेंट कहता है, वो उसकी सहज जीवन शैली बन जाती है। इसलिए आज जब भविश्य की चुनवत्यों के समाधान खोज रहे हैं, तो हमें अतीत की उस चेतना को पुनर जागरुत करना होगा। हमें देश वासियों में जल सवरक्षन के मुल्यों के प्रतिय फिर से वैसी ही आस्ता पैदा करनी होगी। हमें हर उस विकृति को भी दूर करना होगा जो जल प्रदुषन का कानन बनती है। और इसमें हमेशा की तरह भारत की आध्यात्मिक समस्ताओं की ब्रह्मा कुमारिच की एक बड़ी भूमी का है। साथियों, बीते दशकों में हमारे हां एक ऐसी नकारात्मक सोच भी बन गई थी कि हम जल सवरक्षन और परियावरन जैसे विशयों को मुश्किल मान कर छोड़ देते हैं। कुछ लोगों ने ये मान लिया था कि इतने बड़े काम है कि इने किया ही नहीं जा सकता। लेकिन बीते आठ नव वर्षों में देश ने इस मानसिकता भी बढ़ लए है और हालत भी बढ़ ले हैं। नमामी गंगे इसका एक सवसकत उदाण है। आज नकेवल गंगा साफ हो रही हैं बल्कि उनकी तमाम सहायक नदियां भी स्वच्छ हो रही हैं। गंगा के किनारे प्राकुर्तिक खेती जैसे अभियान भी शुरू हुए हैं। नमामी गंगे अभियान आज देश के विविन राज्यों के लिए एक मॉरेल बनकर उभर रहा है। साथियों जल प्रदूशन की तरह ही गीरता भूजल स्तर भी देश के लिए एक बहुत बड़ी चुनोती है। इसके लिए देश ने कैस्द रेइन मुमेंट शुरू किया है। जो अब तेजी से आगे बड़ रहा है। देश की हजारों ग्राम पंचायतों में अटल भूजल योजना के जरिये भी जल समुरक्षन को बढ़ावा दिया जा रहा है। देश की हर जीले में 75 अमरित सरोवर के निर्मान का अभियान भी जल समुरक्षन की देशा में बढ़ा कदम है। साथियों, हमारे देश में जल जैसी जीवन की महत्वपुन व्यवस्ता पारम पारी ग्रुप से महिलाओं के हाथ में रही है। आज देश में जल जीवन मिशन जैसी महत्वपुन योजना का नेतृत्व भी पानी समीती के माध्यम से गाउं में हमारी माता बहने ही कर रही है। हमारी ब्रह्मा कुमारी भेने यही भूमिका देश के साथ साथ वैस्विक स्तर पर भी निभा सकती है। जल सवरक्षन के साथ साथ परियावरन सम्मंदी इस से जुड़े सभी विशयों को भी हमें उतने ही मुखरता से उठाना होगा। खेती में पानी से संतुलित उप्योग के लिए देश डिप इरिगेशन जैसी टेकनोलोजी को बढ़ावा दे रहा है। आप किसानों को इसके जादा से जादा प्रवक के लिए प्रेरित करें। इस समय भारत की पहल पर पूरा विश्व इंटरनेशनल मिलेट यर भी मना रहा है। हमारे देश में मिलेट्स जैसे स्री अन्न बाजरा, स्री अन्न ज्वार, सद्यों से खेती और खानपान का हिस्सा रहे हैं। मिलेट्स में पोख्षन भी भरपूर होता है और उनकी खेती में पानी भी कम लगता है। इसलिए जादा से जादा लोग अपने भोजन में मोटे अनाजों को शामिल करें। आप इसके लिए उन्हें बताएंगे तो इस अभियान को ताकत मिलेगी और पानी का सवरक्षन भी बढ़ेगा। मुझे भरोसा है हमारे आपके ये साजा प्रयास जल जन अभियान को सफल बनाएंगे। हम एक बहतर भारत और बहतर भविश्का निर्मान करेंगे। आप सभी को एक बार फिर बहुत बहुत शुब कामना है। ओम शान्ति